तमिलनाडू के लोगडाउन को लेकर काफी वड़ी अपडेट है तमिलनाडू में लोगडाउन आपका 21 जून तक के लिए भढ़ा दिया है जी हाँ अब तमिलनाडू के अंदर जो हमारा 14 जून तक लोगडाउन लगा हुआ था अब उसे एक सब्टा के लिए और बढ़ा कर 21 जून के सुबह 6 बजे तक लागू कर दिया है तो चलिए जानते हैं अब की बार तमिलनाडू में काफी छूट दी गई है तो क्या है पूरा अपडेट इसके बारे में फुल गैडलेंस जानते हैं हिंदी में तो देखी का पहले तो आप इसे समझिए कि जितने भी आपके जिलें हैं तमिलनाडू के अंदर उसमें से 11 जिलों के अंदर आपको कम छूट देखनी के लिए मिलेगी तो जिसमें आपका 11 जिलों में नमबर बन जो जिला है जिसमें कम छूट देखनी के लिए मिलेगी कोवर्द के काफी जाते हैं, इसलिए यहां फैसला लिया गया है। पहले हम उन guidelines को जान लेते हैं तो देखीगा पहला जो point है जो बूरे तमिलाडू के अंदर हमारी guidelines लेंगी तो पहला जो हमारा point अब हो ये है कि देखीगा जितनी भी आपकी private security की company हैं उनके office हैं और घर और apartment में आपका domestic management से जोड़ी हुई जितनी भी services है जैसे housekeeping नो कर बगेरा जो होते हैं इनके लिए कहा जा रहा है कि आबजाही करने के लिए आपको full इजाज़त है लेकिन आपको e-registration करना होगा ठीक है जी अगला point है कि देखीगा जितने भी आपके self-employed वेक्ती हैं जैसे electrician है, plumber है, motor technician है और भड़ा ही है, यानि कि जो हमारा furniture बगेरा के जो काम करते हैं इनसे जुड़ी हुई service जो है, लोग जो है ये घर पर repairing के लिए सुबह 9 बजे से लेकर साम 5 बजे तक जा सकेंगे, ठीक है घर पर repairing के लिए आप जा सकते हैं सुबह 9 बजे से लेकर साम 5 बजे तक और दुफेर तक e-registration करने के लिए आपको अनुमती होगी website पर, और कहा जा रहा है कि इन लोगों को अपनी दुकानों को खोलने के लिए अनुमती नहीं है, ठीक है हाला कि ऐसी दुकानों को खोलने के लिए अनुमती नहीं है, तो देख सकते हैं, साप साप लिखा हुआ है, अगला पॉइंट यह है कि जितनी भी देखेगा साइकल और आपकी बाइक की मरमत की दुकाने हैं, रिपेरिंग की दुकाने हैं, ये भी सुबह 9 बजे से लेकर दुफेर 2 बजे तक पूरे तमिल नाडू के अंदर खुलेंगी, लेकिन बिकरी के परपस से आप साइकल या बाइक, अगर आप बेश रहे हो तो भई बो दुकाने हमारी सोरूम बगेरा बंद रहेंगे, ठीक है, जितने भी देखेगा, हमारे रेंट के हमारे ट्रांसपोर्ट है, किराई पर जितने भी हमारे बहान है, टेक्सी और ओटो में जितने भी यात्री यात्रा कर रहे हैं, तो उनको इरिश्टेशन के साथी अनुमती होगी साथी बताया जा रहा है कि किराई की टेक्सियों में ड्राइवर के अलावा तीन यात्रियों को यात्रा करने की अनुमती है जबकि ओटो में ड्राइवर के अलावा केबल दो यात्रियों को यात्रा करने की अनुमती होगी ठीक है जी अगला पॉइंट यह है कि जितने भी देखेगा किर्सी से जुड़े हुए उ पुकाने भी सुबह 9 बजे से लेकर दुफेर 2 बजे तक खुल सकेंगी बहीं बात करें मिट्टी के बरतन और हस्त सिल्प का निर्मान करने वाले और मिट्टी के बरतन इन से जुड़ी हुई जितने भी बिकरी करने वाले जो लोग हैं अपना बिकरी बगरा कर सकते हैं बरतन पाँच बज़े तक आप काम कर सकते हो अपने ये सर्विस खोल सकते हो बहीं बात करें एक्सपोर्स कंपनिया और कंपनिया जो उन्हें मैनुफेक्शर और आपूर्ती कर रही हैं आप जो है 25% डिश्टाप के साथ अपना काम कर सकते हो ठीक है लेकिन अब जो मैं आपको गैडलेंस बताने वाला हूँ वो आपकी 11 जिलो में लागू ना होकर केबल 27 जिलो में लागू रहेंगी और उन गैडलेंस में आपको ये भी देखने के लिए मिलेगा जो मैंना आपको यहाँ पर अब ये गैडलेंस बताई है ना तो वो गैडलेंस आपकी 27 जिलो में लग होगी जैसे कि एक्सपोर्स कमपनियों में जितने भी मज़दूर काम करते हैं तो वो 11 जिलो में तो 25% काम करेंगे अब वो गैडलेंस जो 27 जिलो में ही लागू रहेंगी 11 जिलो को छोड़ कर ठीक है तो वो 11 जिलो में लागू ना होकर 27 जिलो में लागू रहेंगी क्यों 27 जिलो में करोना के केस संकर्मन की दर काफी कम है और तो चलिए जानते हैं वो हमारी guidelines कौन सी हैं तो 27 जलों के अंदर अगर आप ये जानना चारहे हो कि 27 जले कौन से हैं तो मैंने आपको 11 जलों के नाम बताये थे और उन 11 जलों के अलावे जितने भी आपके जले हैं वो 27 जले हैं केवल आप 50% कस्टुमर के साथ ही अपने ये चीजे खोलोगे ठीक है मानिके चलिए किसी ब्यूटी सहलून के अंदर आपकी 4 सीट लगी हुई है ठीक है अब केवल उसमें 2 ही कस्टुमर की सीट पर कस्टुमर बैठ सकते हैं और 2 के लिए वो बाद में ही बुलाएंगे ठीक ह किरसी उपकरण और पंप सेट मरम्मत की दुकान बिकरी आउटलेट के लिए नहीं खुलेंगी लेकिन मरम्मत रिपेरिंग के लिए दुकाने करसी उपकरण से लेकर सूबह नो बज़े STEVE नहीं रह सकती है लेकिन देखो जैसे में आपको ओपर है गैड़ लेंस बताइथी ठीक है टाइम बढ़ा रखा है क्योंकि आपका 27 जिलो में पर कोबर के केस गम है 11 जिलो में आपका कोबर के केस बहुत जादा है इसलिए बहाँ पर टाइम कम था ठीक है अगला पॉइंट यह है मोबाइल फोन की दुकाने सुबह 9 वजे से लेकर दुफ़र 2 वजे तक चल सकती है ठीक है लेकिन 11 जिलो के अंदर मोबाइल की फोन की इससे जुड़ी हुई जितने भी दुकाने बंद रहेंगे 27 जिलो में ही खुलेंगे निर्मार सामगरी बेचने वाली सिमेंट सरिया आधी की दुकाने सुबह 9 वजे से लेकर दुफ़र 2 वजे तक खुलेंगी अगला पॉइंट यह है कि मिक्सर ग्राइंडर टीवी आधी के लिए घरे लूप करन की रिपेरिंग और मरमत की दुकाने जो है सुबह 9 वजे से लेकर दुफ़र 2 वजे तक खुलेंगी बहीं बात करें स्कूल कॉलिज और यॉनिवेस्टियों में चात्र के एड्मिशन से सम्मंदित एड्मिनिस्ट्रेशन ओफिस जो है कारिये करने के लिए अनुमती उनको मिल जाएगी तो एड्मिनस्ट्रेशन ओफिस में लोग जो है स्कूल कॉलिज यॉनिवेस्टि में दाखिली के लिए आप आवजा ही कर सकते हो आपको थोड़ी बहुत वहाँ पे छूट मिलेगी जितनी भी देखिएगा एक्सपोर्स कंपनिया हैं और कंपनिया जो उने मैनुफक्शर और आपूर्थी करती हैं उनमें जो है 27 जिलों में 50% स्टाप के साथ आप अपना कारिये कर सकते हो लेकिन 11 जिलों के अंदर जो मैंने आपको गैडलेंस उपर बताई दी वहाँ बर 25% स्टाप के साथ ही काम कर सकते हो ठीक है और बरतमान में अन्य कार खाने इस्टेंडर गाइडलेंस का पारण करते हो 33% के साथ ही काम कर सकते हैं और कार खानों में काम करने वाले लोग जो हैं अपने बहानों से एरेजिस्टरिसन करने के बाद और कार खाने दोआरे जारी करा गया आई कार्ड के साथ आवा जाही करने के आपको इजाज़त है काम पर जाने के लिए आपका अनुमती है बहीं बात करें information technology और IT service कंपनियों में केबल 20% करमचारियों या 10 लोगों को ही काम करने के अनुमती है लेकिन मान के चलिए कहीं पर जो है मान के चलिए एक हजार लोग काम करते हैं किसी मतलगी बहुत बड़ी बिरांच में तो बहाँ पर केबल भी 20% लोगी काम करेंगे ठीक है आप समझ गए होगे इस फंडे को क्या है अगला point है कि housing company जितने भी हैं और non-banking financial institute जितने भी हैं और जितने भी आपके सभी बीमा company हैं ये भी 33% stop के साथ काम करेंगे ठीक है जी अगला point यह है कि जितने भी देखेगा तसमेक यानि कि सराब की जितने भी अलकोहल की liquor की जितने भी सराब की दुकाने हैं सुबह 10 बजे से लेकर साम 5 बजे तक खुलेंगी अब जानते हैं वो guidelines जिनका update हमारे पास 13 जून को guidelines में update हाया था तो 13 जून को हमारी guidelines में थोड़ा से change करा गया था उसे समझीए तो उसमें number 1.8 डाला गया था 27 जिलों में ही चाही की दुकानों को खुनने के लिए अनुमती सुबह 6 बजे से लेकर साम 5 बजे तक रहेगी लेकिन केबल पार्सल में delivery की अनुमती है इसके अलाबा जैसे bakery और restaurant की लिए अनुमती है बैसे ही मिठाई और नमकीन की किस्म की जितने भी दुकाने उनको अनुमती होगी ये सुबह 8 बजे से लेकर दुफर 2 बजे तक आप अपनी parcel system के लिए बिकरी के लिए अनुमती आपको है किबल parcel system के माध्यम से ठीक है बहाँ पर बैटके आप खाना नहीं खवा सकते ठीक है जी और देखिएगा जितने भी सरकारी office certificate और service के लिए apply करना चारे हैं सरकारी office से जड़ा हुआ कारी है तो e-service center जितने भी है आपके cyber cafe की common service center भब खुल जाएंगे तो 14 जून से जो आपके खुले रहेंगे तो आप अपना कारीय करदबा सकते हो cyber cafe की दुकान से जाकर तो देखीगा दोस्तों आपकी यही गाइडलेंस थी जो 14 जून के सुबह 6 बजे से लागू हो जाएंगी और इसके बाद तमिल नाडू में फिर ये लोगडाउन 21 जून के सुबह 6 बजे तक लागू रहेगा तो वीडियो अगर आपको पसंद आईए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें तो देखीगा मैंना आपको ये सारी चीज़ बता दी है कि पहले तो मैंना आपको बो बता है जो हमारी पूरे तमिल नाडू के अंदर लागू रहेंगे तमिल नाडू के अंदर यहां पर जो आपको 27 जिलो की गाइडलेंस बताई है यहां पर कुछ ऐसी भी गाइडलेंस है जो हमारी जो मैंना आपको पहले गाइडलेंस बताई ती पूरे तमिलनाडू के अंदर थी, वो बहाँ पर हैं लेकिन 27 जिलो के अंदर नहीं है, तो इसका मतलब यह है, कि जो guidelines आपकी स वाले folder में मैंने आपको नहीं बताई थी, वो आपको जो आपको पूरे तमिलनाडू के अंदर बताई थी बो वाली आपके लिए लागू होंगे ठीक है जैसे कि मान के चलिए इलक्टरिसियन की दुकाने की रिपेरिंग से जुड़े होगे जो लोग है बो मैंने यहाँ पर तो नहीं बताए लेकिन बो लोग कारिये करेंगे क्योंकि वो तो common service है ठीक है जी तो आई होप कि आप समझ गए होगे कि आप वीडियो रिपीट करके भी थोड़ा देख सकते हो आपको समझ में आ जाएगा तो यही तरह आज की वीडियो में तो हमें दीजे इजाजत थेंक्यू सो मच